सुरेश पढ़ने में बहुत होशियार था, एक्जाम भी अच्छे गए थे, लेकिन एक महीने की बीमारी ने उसको आत्म हत्या के लिए मचबूर कर दिया, हुआ यू कि सुरेश होनहार स्टूडेंट था, ठीक ठाक महनत करता था और ध्यान से पढ़ता था, जिस कारण उसके अच्छे नंबर आते, इस क्वालिटी को देखते हुए टीचर्स ने समझाया कि तुम MBBS की तयारी करो, सुरेश को अपने आप पर पूरा भरोसा था, उसने दो साल मन लगा कर महनत की, सब बढ़िया चल रहा था, अचानक साल के अंत में सुरेश को टाइफाइड हो गया, और डेड़ महीने तक वह बीमार पढ़ा रहा, जब सुरेश ठीक हुआ तो जोर शोर से पढ़ाई में लग गया, और किसी तरह कोर्स खत्म करके परीक्षा में शामिल हुआ, रिजल्ट आया तो सुरेश का सिलेक्शन केवल तीन नंबर से रह गया था, शुरू में तो सुर बातें समझ में आ रही थी, चिंता की कोई बात नहीं थी, लेकिन वह खुश नहीं था, उसके जिगरी दोस्त जिनके साथ वह पढ़ता था, वह सब मेडिकल कॉलेज पहुँच गए थे, दोस्तों के वाटसैप स्टेटस पर सफेद कोट वाले फोटो देख कर उसे चिढ़ भी होने लगी थी, जाने अंजाने में सुरेश खुद को दोस्तों से कंपेयर करने लगा, फिर शिकायत करने लगा कि मेरी किसमत ने साथ नहीं दिया, अब जब कोई छोटी मोटी दिक्कत आती तो सुरेश उसे सुलजाने की बजाय किसमत को कोसने लगा, अरे मेरी किसमत ही खराब है, सुरेश महनत तो इस साल भी कर रहा था, घंटों टेबल कुरसी पर बैठा रहता, लेकिन अब उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता, इस बार उसने पूरा कोर्स रिवाइज करके एक्जाम दिया, लेकिन जब तीन महीने बाद रिजल्ट आया तो उसके नंबर एक्षन नहीं हुआ, मेरे साथ धोखा हुआ है, वह दिन भर अतीद के बारे में सोचता रहता, अगर कोई टोक दे तो उसे पूरे दिन बुरा लगता, और वह बदला लेने की सोचता, उसके बदले व्यवहार के कारण लोगों ने उसे समझाना भी छोड़ दिया था, एक सुरेश पूरी तरह हताश होकर एक पहाड की तरफ चल दिया कि ऐसे जीने का क्या मतलब जब मन को चैन नहीं मिल रहा, सुरेश काफी देड तक चोटी के किनारे खड़ा रहा, उसे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, कैसे चलांग लगाओ, तभी पीछे से आवाज पीछे से वह आवाज नहीं आज्या थी, सुरेश के पैर अपने आप पीछे हट गए, उसने पीछे मुड कर देखा तो एक अधेड उम्र का योगी या साधु जैसा दिखने वाला आदमी खड़ा है, योगी तो एक नजर में ही सब कुछ समझ गया था, उसने पूछा, क्य बहुत छोटी समस्या है, जिसे तुमने बड़ा बना लिया है, अगर तुम चाहो तो मैं इस परेशानी का आसान हल दे सकता हूँ, सुरेश ने कहा, मुझे जल्दी बताईए मुझे क्या करना होगा, मैं हर हाल में बुरी बातों और असफलता को भूलना चाहता हूँ, ने सुरेश से बोला, हाथ आगे बढ़ाओ और इस दीपक को पकड़ो, योगी ने सुरेश से पूछा, इस दीपक का वजन कितना होगा, सुरेश ने कहा, कुछ खास वजन नहीं है, इस दीपक में योगी ने कहा, कुछ देर इस दीपक को यूँ ही पकड़े रहो, बस अप अगर दीपक को पूरा दिन पकड़े रहो, तब क्या होगा? सुरेश ने कहा कि हाथ सुन पड़ जाएगा, मानस्पेशियों में खिंचाव बढ़ जाएगा. योगी ने कहा क्या इस दीपक के वजन में कोई अंतर आया है? सुरेश ने कहा नहीं. दीपक का वजन तो पहले ही इतना है. योगी ने कहा, जैसे दीपक हलका होने के बावजूद हाथ को चोट पहुचा सकता है, वैसे ही छोटी मोटी बात, चिंता न करने वाली बात अगर दिन भर पकड़े रहोगे, तो भी अपने आपको भयंकर कष्ट में डाल लोगे. योगी ने कहा, जैसे कष्ट से बचने के लिए आपको बस दीपक नीचे रखना है, वैसे ही तुमको अपनी चिंता और शिकायत को नीचे रखना है. तुम्हारी कहानी चिंता, तुलना, शिकायत से लेकर असफलता और फ्रस्ट्रेशन की है. ये सब तुम्हारे पहले विचार के साथ शुरू हुआ, जब शिकायत की आदत पढ़ गई तो तुम्हारे मन का चैन ही खत्म हो गया. सुरेश ने कहा, ये तो सब मैं समझ रहा हूँ, मेरी आदत बन गई है. मैं दिन भर यही सब सोचता रहता हूँ. बताईए मैं क्या करूँ? योगी कहते हैं कि सबसे पहले इस बात को समझो, कि जीव में कभी न कभी यह हम सब के साथ होता है. हम प्लैन बनाते हैं, महनत करते हैं, लेकिन वह पूरे नहीं हो पाते, इसमें न किसमत की गलती है न हमारी, बस हम नए सिरे से दोबारा कोशिश करते हैं. ये सब तुम्हारे साथ छोटी उम्र में हो गया. तुमने इमानदारी से म उत्सुक था. उसे समझ में आने लगा कि उसे एक नई स्किल सीखनी है. ये घटना उसके जीवन का एक बड़ा लेसन बन गई. उसने योगी से पूछा, मुझे यह तो समझ आ गया कि पुरानी बातों को बोज नहीं बनाना है, पर यह सब में करूंगा कैसे. योगी ने कहा हमारा इंसानी दिमाग इस तरह से प्रोग्रामड है कि या तो यह धन्यवाद महसूस कर सकता है या फिर चिंता कर सकता है. इसलिए अपने दिमाग को धन्यवाद देना सिखाओ. छोटी-छोटी चीजों में अच्छाई देखने की आदत डालो. ऐसा करने से कुछ देर तो तुमको चैन मिलने लगेगा लेकिन कभी-कभी धन्यवाद देने से काम नहीं चलेगा. हर रात सोने से पहले तुम्हारा मन हलका हो जाना चाहिए. आज के दिन की गलती और दुख कल परेशान नहीं करना चाहिए. तभी जीवन में प्रगती होती है. इसलिए सोने से पहले तुम्हारा मन हलका होना बहुत जरूरी है. ऐसा करने के लिए हर शाम को वह सभी बातों को लिखना शुरू करो, जिनके कारण तुम परेशान थे और उसके लिए भी धन्यवाद लिख दो. फिर दो लाइने लिखो कि आज तुमने क्या अच्छा किया और दो लाइने कल दूँ. ऐसा करने से तुम हमेशा हलके मुस्कुराते बने रहोगे, हमेशा मन लगा कर काम करोगे और कोई भी बड़ा हादसा या रुकावट तुम्हें परेशान नहीं कर पाएगी. सुरेश आज बहुत खुश था. उसे लगा कि मैं दो साल फेल नहीं हुआ, बलकि मुझ दिन की परेशानी के लिए धन्यवाद देना है. आज क्या अच्छा किया और कल एक के दिन की परेशानी के लिए धन्यवाद देना है.